अगर आप लोग अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को थोड़ा सा भी आगे लेवल तक लेकर जाते हैं तो आप लोग Apache और Nginx जैसे वेब सर्वर्स का नाम सुनेंगे। अभी Apache और Nginx होते क्या है और इनको क्यों इस्तेमाल करते हैं, कौन सा वाला इस्तेमाल करना है, क्या गलतियां एक बिगिनर डेवलपर अपनी अर्ली स्टेज में करता है when it comes to choosing web server, ये सब इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Let's get started. सबसे पहले बात करते हैं कि Apache और Nginx की ज़रूरत पड़ी तो पड़ी क्यों। क्या हमारे जो नॉर्मल Django के डेवलपमेंट सर्वर होते हैं या फिर हमारे नोड का सर्वर होता है, क्या वो सब काफ़ी नहीं है? इस बात का मैं सबसे पहले आप लोगों को जवाब दे दूं। जब भी आप एक प्रोफेशनल सेटिंग में जाते हैं, आप लोग अपनी एप्लीकेशन को प्रोफेशनली होस्ट करते हैं। मैंने इससे प्रोफेशनली मैं यहाँ पर आप लोगों से ये कह रहा हूँ कि आप एक्चुअल में अपनी एप्लीकेशन से कुछ पैसा कमाना चाहते हैं, फिर चाहे वो एक सिंपल सा ब्लॉग भी क्यों ना हो, मैं आप लोगों के ब्लॉग को बहुत ही सीरियस बिजनेस मानूंगा। और यहाँ पर क्योंकि आप उससे शायद फ्यूचर में पैसे कमाएंगे तो आप नहीं चाहेंगे कि आपके यूज़र को डाउन टाइम आए वहाँ पर, आपके यूज़र को एक सेकेंड का भी डाउन टाइम वहाँ पर नहीं मिलना चाहिए और आपकी वेबसाइट किसी भी किसी भी इंसान के द्वारा हैक नहीं होनी चाहिए। तो ये चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर जो है इंश्योर करनी पड़ती है। और Apache और Nginx ये दोनों ही बहुत पॉपुलर वेब सर्वर्स हैं और ये दोनों ही आप लोगों को इस चीज़ को अवॉइड करने में मदद करेंगे। तो आप लोग जो इजी वे होता है हमारा, जैसे कि पाइथन Django में अगर आप लोग काम कर रहे हैं तो Python manage dot P Y run server कर देते हैं, वो एक पोर्ट पर आपका जो है खुल जाता है एक सर्वर, वो चलने लगता है। अब आप अपने दोस्तों को लिंक भेज देते हैं कि यार आ, मेरा जो ये particular let us say CodeWithHarry dot com colon eight thousand है, इस पर मेरा Django का सर्वर चल रहा है। अब दिक्कत ये होती है कि यार जो Django का डेवलपमेंट सर्वर होता है वो बना ही नहीं है इस चीज़ के लिए, वो प्रोडक्शन में एप्लीकेशन को सर्व करने में मतलब बिल्कुल भी कारगर नहीं है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यार थोड़े से यूज़र्स अगर आपकी वेबसाइट पे आ जाए, और आज के ज़माने में जो थोड़े से यूज़र्स हैं वो मेरे हिसाब से 30-40 यूज़र्स को मैं मानता हूँ बहुत कम यूज़र्स हैं, अगर उतने ही आ गए अगर आपकी वेबसाइट पे तो आपकी वेबसाइट बड़े आराम से क्रैश हो जाएगी अगर आप थोड़ा सा भी हाई एंड टास्क कर रहे हैं Django में, और अगर आपकी मशीन बहुत नॉर्मल है तो बिल्कुल भी स्केल नहीं करता है Django का डेवलपमेंट सर्वर जो होता है। इसीलिए एक्सपर्ट्स द्वारा रिकमेंड किया जाता है कि आप लोग एक सिक्योरिटी फीचर्स वाला वेब सर्वर जो कि इस काम के लिए एक्सप्लिसिटली बना हुआ है उसको इस्तेमाल करें। तो Apache और Nginx के अंदर अपने सिक्योरिटी फीचर्स हैं। Apache और Nginx के अंदर स्टैटिक फाइल्स को सर्व करने का ऑप्टिमल तरीका है और उसके अंदर जो कोड लिखा हुआ है उसकी सहायता से बड़े आराम से आप लोग स्टैटिक फाइल्स को सर्व कर सकते हैं बिना आप अपने एंड से कोड लिखे, यानी कि किसी ने आप लोगों के लिए मेहनत ऑलरेडी कर दी है। आपके वेब सर्वर की जो कंप्यूट है, जो उसका सीपीयू है, रैम है, उसके अंदर अगर जीपीयू लगा हुआ है, उसको कैसे ऑप्टिमली इस्तेमाल करना है, ये जो Apache और Nginx सर्वर्स हैं इनको बड़े आराम से कॉन्फ़िगर किया जा सकता है आपके कंप्यूटर के हार्डवेयर को ऑप्टिमली यूज़ करने के लिए। तो इसीलिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं Apache और Nginx जैसे वेब सर्वर्स को। आप लोग बड़े आराम से एक वर्चुअल होस्ट बनाकर एक ही सर्वर पे दस-दस वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हैं अलग-अलग डोमेन्स के साथ।
Apache और Nginx की सहायता से। Apache और Nginx का सिंटेक्स थोड़ा सा अलग है और Apache वर्सेस Nginx एक बहुत पुरानी डिबेट है। तो वेब सर्वर हमको क्यों चाहिए, सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि यार Apache क्यों चाहिए, Nginx क्यों चाहिए, इन दोनों में से कोई भी एक क्यों चाहिए। इसलिए चाहिए क्योंकि हमें अपनी एप्लीकेशन को सिक्योरिटी के साथ डिलीवर करना है। हम लोगों को अपने जो हमारे यूज़र्स हैं उनको बहुत सीरियसली ट्रीट करना है, एक सेकंड का डाउन टाइम नहीं आना चाहिए। अब Nginx और Apache को आप लोड बैलेंसर के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। लोड बैलेंसर ये होता है कि जैसे मान लो मेरे पास एक सर्वर ये है, एक सर्वर ये है, एक तीसरा सर्वर है, तीनों में मैंने अपनी एप्लीकेशन को डिप्लॉय कर दिया और एक पर्टिकुलर रिक्वेस्ट जो आती है वो इन तीनों में से किसी भी सर्वर पे चली जाएगी। और एक बहुत ही सिंपल सा लोड बैलेंसर की अगर मैं बात करूं तो ये हो सकता है कि एक रैंडम नंबर जनरेट करो एक से लेके तीन तक, इंक्लूडिंग वन टू एंड थ्री। अब कोई भी नंबर जनरेट होता है, अगर मान लो टू जनरेट होता है तो आप सेकंड वाले सर्वर पर रिक्वेस्ट को डायरेक्ट कर दो, अगर वन जनरेट होता है तो पहले वाले पे कर दो, थ्री होता है तो तीसरे वाले पर कर दो। तो कुल मिला के आप इस तरह से Apache और Nginx को बड़े आराम से एक लोड बैलेंसर की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स होते हैं, जैसे कि Apache के अंदर आप एक डायरेक्टरी लेवल पर सारे के सारे जो Apache के डायरेक्टिव्स हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हो। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, मैंने डिप्लॉयमेंट की एक सीरीज़ बना रखी है जिसमें कि मैं इन सब स्पेसिफिक्स में जाता हूँ, बट कुल मिलाकर एक बहुत ही शॉर्ट एंड कंसाइज आंसर कि why we need Apache and Nginx, वो शॉर्ट एंड कंसाइज आंसर ये होगा कि हमको सिक्योरिटी चाहिए और हमको अलग-अलग डोमेन्स को प्रोफेशनली अपने कंप्यूटर की, अपने वीपीएस की कंप्यूट को पूरा अच्छी तरह से ऑप्टिमली कंज्यूम करते हुए अपनी वेबसाइट्स को कंज्यूमर तक डिलीवर करने के लिए चाहिए। तो Apache और Nginx में से यूज़ कौन सा करना है, Apache या Nginx, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। सबसे पहले तो एक सबसे सिंपल सवाल का सबसे सिंपल जवाब मैं आप लोग को दे देता हूँ कि दोनों में से कोई भी यूज़ कर लो। बिल्कुल सही सुना आपने, दोनों में से कोई भी यूज़ कर लो। अगर आपके पाँच दिन अगले वेस्ट होने हैं Apache वर्सेस Nginx में, मैं कहूँगा ज़्यादा मत सोचो, कोई भी यूज़ कर लो। अब एक लॉन्ग आंसर दूंगा जिनमें से मैं एक को चुनूंगा और उसमें थोड़ा सा मैं अपना पर्सनल ओपिनियन लगाऊंगा। मैं इस बात की पूरी समझ रखता हूँ कि जो चीज़ Nginx कर सकती है Apache भी कर सकती है और बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। देखो यार, अगर हम लोग होस्ट करेंगे एक वेबसाइट को, शायद हम लोग वर्डप्रेस होस्टिंग करेंगे या फिर शायद हम लोग अपनी वेबसाइट को एंगुलर में बनाएंगे, कुछ एपीआईज का इस्तेमाल करेंगे। हमारी वेबसाइट पे अगर at a time at a time हमको 300 यूज़र्स भी मिल गए, मैंने बहुत बड़ा नंबर बोल दिया, अगर हमें 200 यूज़र्स भी मिल गए तब भी हमें एक अच्छी इनकम मिलने लगेगी अपनी वेबसाइट से। तो हमको ज़्यादा स्केलेबिलिटी के बारे में नहीं सोचना है। मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल नहीं सोचना है, बट कभी-कभी हम लोग चीज़ों को ओवर थिंक करने लग जाते हैं। कहते हैं ना एनालिसिस पैरालिसिस, आप इतना एनालिसिस करते हैं कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको Apache और Nginx में से कोई भी एक चुन लेना, लेकिन मैं पर्सनली Nginx को प्रेफर करता हूँ। मैं बताता हूँ क्यों, ठीक है।
बट उससे भी पहले मैंने यहाँ पर आपको स्पॉइलर तो दे दिया कि यार Nginx मुझे पर्सनली पसंद है, बट मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा आप लोगों को अलग अलग फैक्टर्स के हिसाब से कि Apache और Nginx को अगर हम लोग कंपेयर करें तो क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ पर फिट होती हैं, किसमें कौन सा बेटर है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कि Apache कब आया, Nginx कब आया। Apache आया था अराउंड 1995 और Nginx आया था अराउंड 2004। तो Apache पहले आया था। तो जाहिर सी बात है कि जो हमारा डॉट कॉम बूम आया था नाइनटीन नाइन्टीज़ के एंड में, जहाँ पर सब लोग डिजिटली जा रहे थे और लोगों को ऐसा लग रहा था कि यार ये बहुत ही बड़ी चीज़ है, इंटरनेट एक ऐसी चीज़ जिसमें कोई भी इंसान कुछ भी डालकर अपने बिजनेस को बहुत बड़ा कर सकता है, वो लोगों तक पहुँचेगा। मतलब लोगों ने इंटरनेट को उस टाइम पर ऐसा सोच लिया था कि यार ये बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ है, ओवर हाइप्ड हो गया था एकदम इंटरनेट उस टाइम पर। तो उस टाइम पर लोग अपनी वेबसाइट्स बना रहे थे, डिप्लॉय कर रहे थे और Apache जैसे वेब सर्वर को इस्तेमाल भी कर रहे थे। तो हुआ क्या, इंटर्न हुआ ये कि जो Apache की डॉक्यूमेंटेशन और कम्युनिटी थी वो बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो रही थी उस टाइम पर। तो आज भी अगर आप लोग Apache के सिंटेक्स को देखते हैं और Apache की डॉक्यूमेंटेशन को देखते हैं तो वो थोड़ा बहुत पुराने ज़माने में लिखे गए कोड से इंस्पायर्ड होता है। मतलब मुझे उसमें पुराने ज़माने की फील आती है कि यार ये जो एक्स एम एल टाइप का सिंटेक्स हम लोग लिख रहे हैं Apache की कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स में, मुझे थोड़ा सा वो अच्छा नहीं लगता है। मुझे थोड़ा ऐसा लगता है कि यार हम कुछ ज़्यादा ही टाइप कर रहे हैं जब मैं Apache में काम करता हूँ तो। और उसी के साथ साथ Nginx 2004 में आया, but the way it evolved और उसकी पॉपुलैरिटी जैसे जैसे ऊपर को गई इट्स वेरी इंप्रेसिव। अगर मैं आज की तारीख में बात करूं, अगर मैं आज से पाँच साल पहले तक की बात करूं तो Nginx की पॉपुलैरिटी ऐसे जा रही है ऊपर की तरफ और Apache की जो पॉपुलैरिटी है, बिल्कुल सही गेस किया, ऐसे नीचे की तरफ जा रही है। और उसका रीज़न ये है कि मैं अपना एग्जाम्पल देता हूँ ना आप लोगों को, मैं Apache से Nginx में शिफ्ट हुआ। क्यों हुआ शिफ्ट? क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं लगा पर्सनली कि यार इसका जो सिंटेक्स है वो बहुत ज़्यादा ईजी है। तो अगर मैं एक कंपैरिजन करूं तो मार्केट शेयर के हिसाब से Apache का मार्केट शेयर नीचे जाता जा रहा है और Nginx का ऊपर जाता जा रहा है। तो ये एक पहला पॉइंट हो गया मार्केट शेयर। अब दोनों में से कोई भी एक वेब सर्वर को चुनने के लिए दूसरी जो चीज़ होती है वो होती है परफॉर्मेंस। अब यहाँ पर मैं कोई परफॉर्मेंस टेस्ट नहीं करने वाला और उसका रीज़न भी मैं आपको बताता हूँ। मेरे हिसाब से अगर आप लोग एक बिगिनर हैं और आप जस्ट अपनी वेबसाइट को होस्ट करेंगे Apache Nginx से, आप एक स्टार्टअप नहीं हैं, ना ही आप कोई ऐसी सर्विस प्रोवाइड करते हैं जिसमें आप लोगों की वेबसाइट को होस्ट करवाते हैं, मेरे हिसाब से आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। But again there are results on the internet जो कि कुछ ऐसा कंक्लूजन निकालते हैं कि Nginx 2.5 टाइम्स फास्टर है टू डिलीवर स्टैटिक कंटेंट। ये चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक कंटेंट। स्टैटिक कंटेंट का मतलब कि डायरेक्टली अगर आप इमेज फाइल्स को डाल रहे हो और सर्व करा रहे हो यूज़र्स को, तो जो Nginx है वो ज़्यादा कंकरेंट कनेक्शन जो है होल्ड कर सकता है और उसी के साथ साथ जो Nginx है वो आपको तेज़ी से, यानी कि जो कंटेंट डिलीवरी की स्पीड होगी उसको बहुत तेज़ रखकर आपके यूज़र को कंटेंट डिलीवर कर सकता है। तो ये चीज़ यहाँ पर जो है Nginx जीत जाता है इसमें। बट अगेन मैं आप लोग को एक चीज़ और बताता हूँ, आपका वेब सर्वर आपके एप्लीकेशन के लिए कितना तेज़ होगा डिपेंड करेगा कि आप क्या कर रहे हो अपनी एप्लीकेशन में। कभी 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 क्या मैं तो कहूँगा seventy percent of the times अगर आपकी एप्लीकेशन स्लो है तो वो Apache Nginx की वजह से नहीं है, वो आपके कोड की वजह से है। आपको अपने कोड के अंदर झांकना है और अपने कोड को ठीक करना है। वो जो आप लगाते हो ना ट्रिपल ट्रिपल फॉर लूप, जो कि शायद एक फॉर लूप में किया जा सकता था, लेकिन उसके बावजूद भी ट्रिपल ट्रिपल फॉर लूप लग के चेक हो रहा है, एक एक लिस्ट बन रही है पाइथन में, पाँच पाँच लिस्ट जो कि शायद पाँच की एक बनाई जा सकती थी वो बन रही है। तो इस तरह के कोड जो लोग लिखते हैं ना, उनको स्लोनेस जो होती है वो परसीव होती है और उनको लगता है कि यार मैं तो Apache यूज़ कर रहा हूँ, नेट पे वो सर्च करते हैं, देखते हैं Nginx is fast, कहते हैं यार मेरी जो एप्लीकेशन है वो Apache की वजह से स्लो है। तो ऐसा नहीं होता है। देखो Apache अपने हिसाब से ऑप्टिमाइज्ड है, Nginx अपने हिसाब से ऑप्टिमाइज्ड है। मेरे हिसाब से Nginx थोड़ा सा मॉडर्न वाली फील देता है और Nginx का जो है एक पेड प्रोडक्ट भी है Nginx plus, और मेरे हिसाब से सपोर्ट Nginx का अच्छा है। तो अगर मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर Nginx जीतता है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि Apache जो है बिल्कुल ही लूज़ कर गया है। यहाँ पर बात करते हैं ईज़ ऑफ यूज़ की, जैसे कि मैंने आपको बताया Nginx यहाँ पर जीतता है मेरे ओपिनियन के हिसाब से। अब अगर आपको लगता है कि यार आप एच टी एम एल जैसा सिंटेक्स एक्स एम एल वाला अगर लिखते हो और वो आपको ज़्यादा ईजी लगता है ब्लॉक बेस्ड सिंटेक्स के कंपैरिजन में, तो शायद आप लोग Apache को जिताओगे। बट मेरे हिसाब से मैंने जितना टाइम स्पेंड किया है Apache को डीबग करने में, मैं आपको बता नहीं सकता। आ, मैं जब अपनी Django की एप्लीकेशंस, Flask की एप्लीकेशंस, WordPress के डिप्लॉयमेंट्स को देखता था Apache के थ्रू, और जब मैं Nginx में आया तो मुझे लगा कि यार Nginx easy है, Nginx में इतना टाइम नहीं लगता, सब कुछ आसान है, जो चीज़ Apache के लिए अवेलेबल है Nginx के लिए भी कोई ना कोई चीज़ अवेलेबल मिली जाती है उसकी जैसी। तो मुझे Nginx पे शिफ्ट करने में बहुत मज़ा आया, to be very honest. But again Apache is equally good. अगर आपकी कंपनी में Apache यूज़ होती है या फिर अगर आपके कॉलेज प्रोफेसर रिकमेंड करते हैं कि यार नहीं Apache यूज़ करना है तो Apache को यूज़ करो। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि Apache यूज़ करने वाले बर्बाद हैं, ऐसा मैंने बिल्कुल भी नहीं बोला। मैं बस अपना ओपिनियन आप लोग को यहाँ पर बता रहा हूँ और पाइथन बेस्ड एप्लीकेशंस के बारे में बता रहा हूँ कि यार मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, और एंगुलर रिएक्ट जैसी एप्लीकेशंस के लिए भी अगर आपको रूल्स लिखने हैं तो वो भी थोड़े से ईजी हो जाते हैं, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। तो ईज़ ऑफ यूज़ में मैं जिताऊंगा अपने पर्सनल ओपिनियन के हिसाब से Nginx को। एक चौथे फैक्टर की बात करते हैं जो कि है डॉक्यूमेंटेशन। मेरे हिसाब से Nginx की डॉक्यूमेंटेशन बहुत बढ़िया है। और एक चीज़ और पता है मुझे क्या अच्छी लगती है Nginx के बारे में, Nginx के पास अपने कोर्सेज हैं, अपने कोर्सेज हैं जो कि पेड हैं, बट अगेन आप लोगों के पास ऑप्शन है, आप लोगों के पास ऑप्शन है उनको खरीद के Nginx को सीखने का। ना मैंने ट्राई नहीं किए वो courses, to be very honest, मैंने ना ही खरीदे कभी, बट मैंने देखे और मुझे थोड़ा सा इंप्रेसिव लगी ये चीज़ कि यार Nginx वाले केयर करते हैं इस बारे में कि वो अपने यूज़र्स को सिखाएं। फिर उसी के साथ साथ क्योंकि Nginx का एक पेड प्रोडक्ट भी है तो वो लोग सपोर्ट भी बहुत अच्छा देते हैं, तो ये चीज़ भी मुझे बहुत बढ़िया लगी Nginx के बारे में। तो सपोर्ट और उसी के साथ साथ आपकी जो कम्युनिटी है Nginx की, वो भी बहुत बढ़िया है। Apache की मैं कहूँगा थोड़ी सी ज़्यादा रिसोर्सेज उपलब्ध होती हैं, Nginx की उतनी ज़्यादा नहीं होती है, बट ये चीज़ चेंज हो रही है। मैं आज से करीब एक दो साल से देख रहा हूँ कि जो चीज़ Apache के लिए उपलब्ध होती थी और Nginx के लिए उपलब्ध नहीं होती थी, आज की तारीख में मैं अगर Nginx के लिए भी सर्च करता हूँ तो वो चीज़ें मुझे मिल जाती हैं स्टैक ओवरफ्लो जैसे प्लेटफॉर्म्स पर, जो कि बहुत अच्छी बात है। और मैंने ये भी देखा कि the speed at which people are switching from Apache to Nginx, मतलब मेरे पर्सनल सर्कल में, अपने फ्रेंड सर्कल में, मैं जब बैठता हूँ उन लोगों के साथ कॉफ़ी पे और हम लोग अपनी डेवलपमेंट वाली बातें करते हैं, तो वहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है कि यार लोग Apache के सिंटेक्स की वजह से परेशान हैं, लोग इस तरह की शिकायतें करते हैं कि यार Apache में ये सिंटेक्स थोड़ा सा ईजी हो सकता था, ये डॉक्यूमेंटेशन में ये चीज़ थोड़ी सी ईजीली मेंशन की जा सकती थी। अगर आप Apache का डॉक्यूमेंटेशन वाला भी पेज देखें, मुझे क्लीन नहीं लगता, बिल्कुल भी क्लीन नहीं लगता। मेरे हिसाब से उसको रीडिज़ाइन करके थोड़ा सा अच्छा शेप दिया जा सकता है। अगर आप Nginx के डॉक्यूमेंटेशन पेज पर जाकर देखें तो आपको लगेगा कि हाँ यार थोड़ी ग्रीनरी दिखती है, मज़ा आता है पढ़ने में, ठीक है। तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मुझे पता ही इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता, बट मेरे लिए थोड़ा बहुत मैटर कर जाता है यार जब मुझे हरी भरी चीज़ें दिखती हैं, वेबसाइट वेल डिज़ाइंड है, वेल स्ट्रक्चर्ड है, तो पढ़ने में भी कंटेंट को मज़ा आता है। मुझे लगता है कि हाँ यार मैं एक मॉडर्न डेवलपर हूँ, मॉडर्न टाइम में जी रहा हूँ और मॉडर्न चीज़ों को पढ़ रहा हूँ। तो वो जो फील होती है वो मेरे हिसाब से थोड़ा अंदर ही अंदर आप लोग को थोड़ा बहुत इफेक्ट करती है और मेरे हिसाब से मेरे अंदर पॉजिटिविटी को जगाती है। तो ये हो गया हमारा डॉक्यूमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक आखिरी चीज़ पर मैं बात करना चाहूँगा और वो है सिक्योरिटी। अब Apache और Nginx को यूज़ करने का एक और सबसे बड़ी रीज़न ये है कि आप लोगों को वेबसाइट पर बहुत सारे लोग अटैक कर सकते हैं, आप लोगों को लोग स्लो लॉरिस अटैक मार सकते हैं, और उसी के साथ साथ आप लोग को लोग कुछ इस तरह के अटैक्स मार सकते हैं जिसमें वो बहुत सारी रिक्वेस्ट एक ही टाइम पर एक ही आईपी से आपके सर्वर पर भेजते हैं और शायद आपका सर्वर या आपकी एपीआई डाउन हो जाए। तो वो सारी चीज़ों को कॉम्बैट करने के लिए Apache में और Nginx में दोनों में बहुत अच्छे अच्छे टूल्स मौजूद हैं। आप Apache में बहुत सारे मॉड्स हैं जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं और वो इस तरह की चीज़ों को सॉल्व करते हैं। Nginx में भी इस तरह की बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ तक मैंने परखा है, Apache Nginx दोनों को मैं यहाँ पर जिताऊंगा। कोई इसमें एक क्लियर कट विनर नहीं है, बट अगेन मैं एक ओवरऑल क्लियर कट विनर की बात करूँ अपने ओपिनियन के हिसाब से और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से, जो जो चीज़ें मैंने करने की कोशिश करी, नोड जेएस हो गया, रिएक्ट एप्लीकेशंस हो गया, एंगुलर एप्लीकेशंस हो गया, और फिर उसी के साथ साथ कुछ मशीन लर्निंग के कोड वगैरह मुझे लिखकर फ्लास्क से डिप्लॉय करने होते हैं, तो जो ईज़ होता है वो मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि मुझे Nginx में थोड़ा सा ज़्यादा दिखा। अब आपका क्या ओपिनियन है, अगर आपने Apache और Nginx में से दोनों को यूज़ किया है या इनमें से किसी एक को यूज़ किया है, आपका अपना पर्सनल क्या ओपिनियन है? अगर आप Nginx को यूज़ करें क्या आप खुश हैं, कि आप Apache को अगर यूज़ करें कि आपको लगता है कि यार थोड़ा सिंटेक्स डिफिकल्ट है, या आपको उल्टा ही लगता है कि यार नहीं Apache का अच्छा है Nginx का थोड़ा सा डिफिकल्ट है। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आपके ओपिनियन का इंतज़ार करूंगा। आई होप कि आप लोग को समझ में आ गया Nginx क्या होता है, Apache क्या होता है, इस तरह के वेब सर्वर्स को क्यों इस्तेमाल करते हैं, और आप लोग को एक बहुत अच्छा आइडिया लग गया होगा यार कि क्यों हम लोग इस्तेमाल करते हैं इस तरह के web servers. I hope this video was helpful. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.